तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर हमारे नए video में। जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं, हमारे पास Vivo T2 है। दोस्तों आपके पास भी Vivo T2 है। तो दोस्तों यहाँ पे देखेंगे दोस्तों, हम जैसे ही अपने डाटा को ऑन करते हैं तो यहाँ पे देखेंगे दोस्तों हमारी network speed नहीं show कर रहा है, यानी कि दोस्तों daily data use नहीं show कर रहा है। तो दोस्तों किस प्रकार से दोस्तों आप अपने फ़ोन में daily data use को व network speed को show कर पाएंगे कि कितना डाटा आज हमने आज की डेट में मैंने यूज किया है। तो किस तरीके से दोस्तों इस सेटिंग को आपको इनेबल करना है, यानी कि ऑन करना है। तो सिंपली दोस्तों आपको करना क्या है, पहले आप अपनी सेटिंग पर क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों आप अपनी सेटिंग पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस होगा। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा network एंड इंटरनेट। तो आपको network एंड इंटरनेट पे क्लिक करना है इस प्रकार से। जैसे ही दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस होगा। तो यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करके आपको नीचे आ जाना है। जैसे ही दोस्तों आप नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा show डाटा इन्फॉर्मेशन। तो आपको show डाटा इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करना है इस प्रकार से। जैसे ही दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे दोस्तों लिख कर आया है show डाटा इन्फॉर्मेशन, ये वाला देखेंगे दोस्तों आपका इने डिसेबल होगा, आपको इसे इनेबल करना है, यानी कि दोस्तों ऑफ होगा, इसे आपको ऑन कर लेना है। जैसे ही दोस्तों इसे ऑन कर लेंगे तो यहाँ पे देखेंगे दोस्तों, जैसे ही दोस्तों हमने ऑन किया तो यहाँ पे देखेंगे दोस्तों हमारा टुडे, यानी कि दोस्तों आज की डेट में मैंने पंचानवे जी बी आज की डेट में मैंने यूज किया है। तो इस प्रकार से दोस्तों आपका daily data use show करेगा। उसके बाद में यहाँ पे देखेंगे दोस्तों लिख कर आया है, बैक जाएंगे, बैक जाने के बाद में यहाँ पे देखेंगे दोस्तों लिखा है display real time network speed. तो ये वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे देखेंगे दोस्तों लिखा है display real time network speed, तो ये वाले ऑप्शन को भी आपको ऑन करना है। जैसे दोस्तों इसे ऑन कर लेंगे तो यहाँ पे देखेंगे दोस्तों आपकी network स्पीड भी show कर रहा है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप अपने फ़ोन में network speed को व daily data use को show कर पाएंगे। दोस्तों यदि आपको यहाँ से अपडेट में या, या लोगो आपका नहीं आ रहा है तो दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ से आप सीधा बैक जाएंगे और यहाँ पे बैक आने के बाद में यहाँ पे देखेंगे दोस्तों इसी प्रकार से भी यहाँ से भी आप जा सकते हैं, जैसे कि डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस पे क्लिक करेंगे। डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस पे क्लिक करते ही दोस्तों आपको यहाँ पे क्लिक करना है स्टेटस बार। तो आपको स्टेटस बार पे क्लिक करना है और यहाँ पे देखेंगे दोस्तों लिख कर आया है display real time network speed. तो इस वाले ऑप्शन को या तो इस प्रकार से भी आप यहाँ से प्राप्त कर पाएंगे।